आज आपको भारत की सबसे पुरानी रोपवेज में से एक की सैर कराएंगे जो Mussoorie में है। अगर आप पहले इसमें सवारी कर चुके हैं तब भी वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि इसमें आपको कई जानकारियां ऐसी मिलेंगी जो शायद आप पहले नहीं जानते होंगे। Mussoorie को क्वीन ऑफ हिल्स या पहाड़ों की रानी भी कहा जाता है। Mussoorie की ropeway Mall Road से शुरू होती है। शुरुआत के इस लोअर टर्मिनल को Jhulaghar कहा जाता है। ये लगभग 400 फीट की ऊंचाई पर Gun hill तक जाती है। Gun hill तक जाने के लिए ropeway की लंबाई 300 मीटर से अधिक है और इतनी दूरी ये लगभग 5 मिनट में पूरी कर लेती है। इसका आने जाने का किराया 2024 में 220 रुपये प्रति व्यक्ति है। आइए इससे ऊपर जाते समय के दृश्य देखते हैं। जिस दिन ये वीडियो शूट किया उस दिन बरसात के साथ सीजन का पहला स्नोफॉल हुआ है, इसलिए आपको वीडियो में कुछ पानी की बूंदें दिख सकती हैं। Gun hill ropeway में बीच में कोई टावर या पिलर नहीं है, जैसे कि औली की ropeway में देखने को मिलता है। औली जोशीमठ ropeway भारत की सबसे लंबी ropeway थी, परंतु इसे जनवरी 2023 में भूधंसाव के कारण बंद कर दिया गया है। इसकी लंबाई लगभग 4 किलोमीटर थी। औली ropeway पर मैंने अलग से वीडियो अपलोड किया है, जिसका लिंक आप आई बटन या डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। Mussoorie की ये ropeway 1971 में चालू हुई थी और ये ropeway भारत की पहली bi cable cabin based ropeway है। वैसे राजगीर, बिहार की ropeway भारत की सबसे पहली आधुनिक ropeway है जो उन्नीस सौ उनहत्तर में शुरू हुई, परंतु ये केबिन बेस्ड न होकर चेयर लिफ्ट ropeway है, जिसमें व्यक्ति खुली कुर्सियों पर बैठता है। अगर आपने हिंदी फिल्म जॉनी मेरा नाम देखी है तो आपको देवानंद हेमा मालिनी का ओ मेरे राजा गाना जरूर याद होगा। इस गाने में राजगीर की चेयर लिफ्ट ropeway दिखने को मिलती है। राजगीर ropeway का शिलान्यास भारत के राष्ट्रपति श्री एस राधाकृष्णन ने 1965 में किया था और उद्घाटन 25 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर को श्री वी वी गिरी ने किया था। राजगीर ropeway का शिलान्यास और उद्घाटन इतने महत्वपूर्ण व्यक्ति ने किया, वहीं mussoorie ropeway का उद्घाटन किसने और कब किया इस बारे में खोजने पर ज्यादा कुछ नहीं मिला। बस इतना पता चला कि उस समय Mussoorie म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के मुखिया हुकुम सिंह राणा थे। इसके तकनीकी पहलू के लिए श्री एस एन लाल की मदद ली गई, जो आज आरकॉन इंफ्रा के चेयरपर्सन हैं तथा इनका और इनकी कंपनी का हाथ भारत की अनेक रोपवेज में रहा है। आपको कुछ और जानकारी हो तो कमेंट्स में शेयर कीजिएगा। Mussoorie की ropeway में दो कारें हैं, जब एक ऊपर आती है तो दूसरी नीचे जाती है। ropeway के केबिन को गोंडोला भी कहा जाता है। ropeway को उनकी दूरी, ऊंचाई, गोंडोला की क्षमता और प्रति घंटे या प्रतिदिन कितने लोग यात्रा कर सकते हैं के आधार पर आंका जाता है। इस ropeway की कार में एक बार में 8 लोग सवार हो सकते हैं। अब हम Gun hill पहुंच गए हैं। Gun hill की ऊंचाई समुद्र तल से 6640 फीट या 2024 मीटर है।
ये Mussoorie का दूसरा सबसे ऊंचा स्थान है। Mussoorie में सबसे ऊंचा स्थान लाल टिब्बा है, जिसकी ऊंचाई 2275 मीटर या 7464 फीट है। आइए देखते हैं यहाँ क्या है और यहाँ से क्या दिखता है। Gun hill के नाम से ही लगता है कि इस पर किसी प्रकार की गन रखी जाती होगी, पर यह गन लड़ाई के लिए नहीं बल्कि ब्रिटिश काल में एक हज़ार आठ सौ सत्तावन में रखी गई थी और दोपहर का समय बताने के लिए चलाई जाती थी। आज यहाँ गन तो नहीं है, बस इसका चबूतरा मौजूद है और पानी की एक बड़ी टंकी है जो Mussoorie के लिए पानी भरने के काम आती है। किसी समय Gun hill से घाटी, शहर और पहाड़ों का 360 डिग्री का दृश्य देखने को मिलता होगा, पर अब चारों ओर लगभग 80 दुकानें होने से बहुत थोड़ा से हिस्से से ही नीचे का दृश्य दिखता है। आप अगर बिना ropeway के Gun hill तक आना चाहें तो jhulaghar के पास से सड़क से भी आ सकते हैं। आइए अब वापस नीचे चलते हुए इस ropeway के बारे में कुछ और जानते हैं। ropeway की सवारी करते समय आपके दिमाग में कुछ प्रश्न आते होंगे। ये खराब हो जाए तो क्या होगा? इसका रखरखाव कौन करता है? ये कौन तय करता है कि ये सवारी लायक यानी सुरक्षित है या नहीं? शायद आपको हाल ही की Jharkhand के Deoghar जिले में 10 अप्रैल 2022 की दुर्घटना याद हो, जिसमें 60 लोग फंस गए थे और तीन की जान गई। गोंडोला में फंसे लोगों को भारतीय वायुसेना, army, national disaster response force, Indo Tibetan border force और जिला प्रशासन के साझा प्रयासों से 46 घंटे की मशक्कत के बाद बचाया जा सका था। इससे पहले 25 जून 2017 में Gulmarg में तेज हवा से एक पेड़ ropeway के केबल पर गिर गया, जिससे एक केबिन गिर पड़ा और इसमें बैठे सात लोगों की जान चली गई थी। बाकी केबिन रुक गए, जिन्हें वापस लाने में तीन घंटे लगे। एक और घटना 13 अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे में परवानू, शिमला के पास timber trail resort की केबल कार में हुई, जिसका खींचने वाला तार टूटने से लगभग ऊपर पहुंच चुका गोंडोला केबिन वापस पीछे जाने लगा और फिर झटके से आधे रास्ते में रुक गया। इसके दस यात्रियों को भारतीय सेना ने सुरक्षित बचाया, पर इस काम में दो दिन लग गए। इस घटना पर कभी एक पूरा वीडियो आपसे शेयर करूंगी। इंटरनेट से प्राप्त जानकारी के अनुसार Mussoorie की ropeway में भी दो बार दुर्घटनाएं घटी हैं। एक बार 1978 में केबल टूटने से गोंडोला नीचे गिर गया था और एक सैलानी की मौत हो गई थी। दूसरी घटना 2005 में हुई थी। Deoghar की घटना के बाद सभी रोपवेज की सुरक्षा पर लोगों का ध्यान गया। Mussoorie की ropeway का प्रबंधन Mussoorie म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन द्वारा किया जाता है। उसके अनुसार ropeway की हर छह महीने में तकनीकी जांच आईआईटी रुड़की की टीम द्वारा की जाती है और हर छह महीने में रखरखाव किया जाता है।
हालांकि ropeway पर होने वाले दुर्घटनाएं सड़क दुर्घटनाओं से बहुत कम हैं, फिर भी जब ये होती हैं तो बचाव बड़ा मुश्किल होता है, इसलिए ज़रूरी है कि रखरखाव और फिटनेस की जांच नियमित हो और इसके मापदंड भी बड़े सख्त हों। ऐसी ropeway के टेंडर देते समय सुरक्षा के सारे इंतजाम करने की शर्तें डाली जाए। ropeway में सैर के लिए कुछ ही मिनट के लिए पैसा भी बहुत लिया जाता है, इसलिए अगर शर्तें कड़ी हों तो कोई बुराई भी नहीं है। एक सूचना के अनुसार Gun hill ropeway के निरीक्षण के बाद 2019 में bridge ropeways, tunnel and other infrastructure development corporation of Uttarakhand ने इस ropeway की आयु पूर्ण होने की रिपोर्ट दी थी, जिसके आधार पर इसे तकनीकी कमियां दूर किए जाने तक बंद रखने और पुनः कारपोरेशन के निरीक्षण के बाद ही चालू करने की सलाह दी गई थी। यह भी जानकारी मिलती है कि बाद में इसे एक साल और चालू रखने का फैसला लिया गया। इसे अब तक किस कारण से चलाया जा रहा है, सभी कमियां दूर कर दी गई हैं या नहीं, इसका कोई उल्लेख पब्लिक डोमेन में नहीं मिल रहा है। आशा है सब सही ही होगा। देहरादून से Mussoorie को जोड़ने की एक 300 करोड़ की योजना है, जिसे 2026 तक पूरा करने का लक्ष्य है। इसकी लंबाई साढ़े पाँच किलोमीटर होगी। पूरी होने पर यह भारत की सबसे यात्री लंबी ropeway होगी। ये दूरी 15 मिनट में पूरी कर ली जाएगी। अभी देहरादून और Mussoorie के बीच 33 किलोमीटर की दूरी है, जिसे पूरा करने में कम से कम डेढ़ घंटे लगते हैं। इसकी क्षमता एक तरफ से 1300 यात्री प्रति घंटा होगी। लीजिए, हम वापस Mall Road के Jhulaghar तक पहुंचने वाले हैं। ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को अंत तक देखने का शुक्रिया। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।